एलो फ्रेंड्स जोतिक डेशन में आपका स्वागत है आज हम काना जी की ड्रेस बना रहे हैं दिखिए हमने यह दो कलर का धागा लिया और यह हमने कि सिर्फ हमको छे घरी डालने हैं इसमें इसमें कि दू है कि दू है कि इस चाहर पांच अब हम हम पहली सिलाई जो है पूरी उल्टी ही डालेंगे इसकों टाइट खीच लेंगी और पहला धागा भी टाइट रखेंगी इस तरह से भी हम छे सिलाई छे घर जो है सारे उल्टे बिनेंगे अब हम क्या करेंगे तीन धागे सीधे बुनेंगे एक पहले उठा लिया है दो और तीन उसके बाद हम दो धागे उल्टे बुनेंगे एक और एक दो देखें और यह पीछे के जो हमारे हमने छेद आले थे यह हमने इसी उल्टी सलाई हम पूरी उल्टी डालेंगे यह ऐसे ही हमारे छेद आगे हमारे ऐसे ही चलेंगे एक पहला उतार लिया बनाया नहीं दो तीन चार पांच एच्छे हम पहला इसी उतारेंगे दो और तीन जो लास्ट वाले दो फंदे हैं वह हम उल्टे बुनेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे इस तरह यह हमारा बॉर्डर आता रहेगा चले इसी तरह हम बना के आपको दिखाते हैं आप दो देखे आ हमने अपनी पट्टी न पुरी कर ली हैं हम यहांपर बारा सलाई यह ऑना चौवविस अले टाले के हमारे नारे ख़िये कश्वे एक दो तु चार पांच tut साथ आट नो दस गैरा बारर अम देख इब 12 डाले अब हम क्या करेंगे अमने इसी ही पत्ता सेम ये दीखिए दूसरी बना लए ये दह ना लिए अब हम क्या करेंगे यह जो हमारे घर हम इसको इस तरह दो आपके यह कबे 집 हम बाहत बुश्य करें कि इस तरह थे इस तरह से इस बाहर की साइड में रखेंगे आधि यह बहला भी निकाल Vielen को भी में दीए नहीं से दोनों सफिधे हुँ जा दोनों साइड एदोनों साइड खूर मैं यह मैं क्या करेंगे यह छे फंदे उदर थे छे ही हमने दूसरी साइड डाल लेकिन यह डालने की तैंट ध्यान रखना है यह जो हमने देखी दो उटे इस यह बाहर की साइड में होने चाहिए अगर एक अंदर हो गया एक बाहर हो गया तो आपके बनाने में गड़वड हो जाएगी इसके लिए आपको खास ध्यान रखना है कि हमको यह जो है यह हमको दोनों एक साइड में होने चाहिए इस साइड भी हमारी हैं बाहर की तरफ है उठें और इस यह भी बाहर की तरफ है चली हम इसको आगे बनाएंगे हडा की दोनों को जॉइन कर लिया है दिया ख़िए अब भार फिर से बता रहें कि यह जो दोनों हमने उल्टे-उल्टे दो कोदो डालें वे बाहर की साइड में होना चाहिए अब हम यह जो सिलाई है पहले हमने सीधा बुना अब दो इसी तरह बनाते जाएंगे उल्टा बढ़ेंगे कि उसके बार हम वापर से पूरी सिलाई के उल्टी सीधी डालेंगे कि हम सिलाई पूरी सीधी होगी कि फिर से दो उल्टे है तो यह हम दो उल्टे ही डालेंगे और लास्ट का हम सीधा बुल दो अब पूरी सिलाई हम पूरी उल्टी ही बनाएंगे इसके थोड़ा कीच के रखेंगे ताकि यह हमारे जो धागें वो लूज ने हो देखिए दो सिलाई हमारी हो गई है अब दो सिलाई और डालेंगे पहला हम नैसे उतार लिए अब हम दो उल्टे गुनेंगे और फिर सिधे गुनेंगे सारी सिलाई सिधी बनाएंगे यह जो लास्ट वाले हमारे फिर से जो दो है यह हमारे यह लास्ट वाला हम सीधा बनाएंगे इस तरह से हमारे किनारी इसी तरह बनती जाएगे इंटी से लए हम फिर से उल्टी डालेंगे इस तरह से यह दिखें हमने चार सिलाई यह दालेंगे अब हम फिर से बैस दो सिलाई डालेंगे छे सिलाई में हमारा यह इनकी चोली जो है कॉंप्लीट हो जाएगे इंटी सिलाई हम सारी फिर से उल्टी डालेंगे इस देखें हमने इसी तरह यहां तक बना लिया यह चे सिलाई उपर डाल दी अब हम यहां धागा काट दिया है इसको हम ऐसे ही रहने देंगे अब हम क्या घर उठाएंगे यह दिखें अब हम यहां से यह बात में हम सारे धागे अंदर करतेंगे इसको भी हम यहां से यहां से आप दो उसको अब पर लेंगे तीन चार इसे करते जाएंगे ताकि नहीं दागे आपके दागे आपके दागें वो बाहर दिखेंगे लिए पे पोग्ष पूमच्ट कि पाँ पाँ कि पाँ कि पाँ इस साइड भी हमने 6 फंदे उठा लिये है अब हम क्या करेंगे इसको इसके साथ में अभी हमको यह दो दो उन्टे डाले हैं हमको यह नहीं डाले हैं अब हम यहां से इसको ऐसे पकड़ेंगे ज्यादा तर अपका गांट लगा लें एकदम ज्वाइंट करके इसको गांट लगा लें यहां से आपका जो लूज नहीं होगा यहां से गांट लगाएं अब हम क्या करेंगे इसको सीधा सीधा बुलेंगे अब हमने जो पहले अब हम इसको ऐसे पकड़ लेंगे और यहां से सीधा छे फंदे हम सीधे ही बुलेंगे तीन जो भी हमने बीच में बनाए हैं लास तक हम इसको अब सीधा ही बुलेंगे अब हमको लास में उल्टे डाल दे तहीं यह नहीं डाल के इस त Ty से हमारे जोएंट हो पर हम इसको अब हम करेंगें इसको इसको से इल्टा text करेंगे ऐ इसको आफ इस तरह से इस तरह से बापस जैसे हमने उस साइड में छे फंदे उठाए हैं इसी तरह हम इस साइड भी इसकी छे फंदे हम उठा लेगे बहुत असान है फ्रेंड्स बड़ा जरा सा भी मुश्कल नहीं है खाली शुरू में एक पजल सा है है यह कर दो किमारा चब्ति वाला यह लास हमारा है तो 6 अब हम हम यहां भी हम नहीं तीन और पिल उठा लिरी शड्रي एक छिल्क हम पूरी औल्ट जूची डालेंगे और कि यह हमारा पाक्वा artists है इसलिए हम यह श्राय रिट्डरेंगे इस तरह यह हमने छे फंदे इधर बढ़ा दिये अब हम जहां पर हमको टाइट ही रखने लूज नहीं करना नहीं तो मारा गैप आजाएगा फोला से खींच लीजिए ऐसे तो बराबर आजाएगा अब हमारी जितने धागे में दिख रहे हैं यह सब हम अंदर डालेंगे अभी यह दिखी एक दो तीन चार पांच यह भी हम छे फंदे उल्टे ही डालेंगे अब हमारे पास टोटल 24 फंदे हो गए छे हमने यह उठाए छे यह हुए यह बीच के हुए छे यह इसे तरह करके हमने यह दिखी 24 फंदे हमारे हो गए छे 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 एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस ग्यारा बार अब हम इसको फिर से एक सलाई सीधी और एक उटी डालेंगे अब हमको यह बाला बॉर्डर नहीं बुलना है एए ज्व इक लिए बनाखे दिखार ऑंच पर जालेंगे दिखी 256 फंदे लिए ओसके बाद हम आधी और इक जाली बनाएंगे उसके बाद प्रिर एक सीधा बनाएं, फिर एक जाली बनाएं, एक सीधा बनाएं, फिर एक का आगे करके जाली बनाएं, फिर एक सीधा, फिर एक दो सीधे होगे, फिर हम दो सीधे बनाएंगे, फिर धागा आगे करके, फिर से एक और एक दो, दो सीधे बनाएंगे, फिर धागा आगे करेंगे, दो सीदे बनाएंगे फिर धागा आगे करेंगे दो सीदे बनाएंगे फिर धागा आगे करेंगे दो सीदे बनाएंगे धागा हमको पहली बार में आगे ही रखना है फिर धागा आगे करेंगे दो सीदे बनाएंगे फिर धागा आगे करेंगे यह दिखिए जाली बढ़ गई इसका हमको दो फायदा है एक तो इसमें हम बार में डोरी डाल देंगे और एक घर भी बढ़ते हैं सुन्दर भी लगती है अब दिखिए पहले हमने यहां दो सीधे डाले थे अब यह हमारा जो है यह तीन हो गया तीन सीधे हो गए उसके बाद फिर से हम एक दो और यह हमारी जाली ata यह तीन होते जाएंगे जाली जाले करेंगे अब पहले हमने दो जो सीधे यह अब यह देखे हमारे 3-3 सीधे हो गए फिर हम धागा आगे करके 1-2 और यह 3 फिर धागा आगे करेंगे 1-2 और यह 3 यह तो क्या है फ्रेंस हमको घर बढ़ाने हैं अगर हमको घर नहीं बढ़ाने हो वैसे जाली डालनी हो जैसे यह डाली तो हम धागा आगे करके 2-1 करेंगे तो बराबर जाली बनती है, लेकिन हमको तो उसमें घर बढ़ते नहीं है, क्योंकि दो का एक करते हैं, एक वो होगे, एक जाली वाला होगे, दो के दो बराबर होते हैं, लेकिन यहाँ पर घेर के लिए हमको घर बढ़ाने हैं, इसलिए हम सिंपल ही एक ही का आगे धागा करके बनाते हैं, फिर धागा अगे करेंगे, एक दो यह ती फिर धागा अगे करेंगे यह हम ऐसे ही simple दो बोलेंगे अब हम उल्टी व्लाई पता डालेंगे हमने ये दो जाली डाली इसी तरह हम जाली और बनाएंगे और ये जो हमारे घर है दिखीए पहले दो थे फिर तीन हुए अब ये चार हो गया है इस तरह हमारे जो घर है बढ़ते जाएंगे हम आपको बनाके दिखाते हैं आप पूरा एक दिखें यह हमारे अभी चार हो गए है अब फिर से हम धागा आगे करके एक दो तीन और यह चार इसी तरह हमारे फंदे बढ़ते जाएंगे इक अभी हम थोड़ा लंबाई जितनी चाहिए हमको अपना करके हम बताते हैं आपको दिखें हमने इसमें एक एक दो तीन चार पांच पांच जाली डाली अब हमारे पास घर थे चौविस यह चे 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 और चे चौविस घर थे अब हमारे पास तोटर घर हो गए हैं एक दो तीन चार पांच छीँझए साथ आठ नो दस ज्यारा बारा रा तेरा snare अंदरा सोरा सतरा आठरा उनने इस बीस इक्यस बाईश तेईश अचै चोविस पच्टिश चब्धिश ताइस अथाईश चै़ चाहोगाना च्टी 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 उन्तालिस थात्तर असी के आश्पास मार पर सेवन्टी एट घर हो गया है अब हम क्या करेंगी और गर नहीं बढ़ाएंगे अगर बड़ा बनाना चाहते हैं तो यहां पर हमने बारा बनाना चाहते हैं तो इसको लंबा कर सकते हैं तो आठ जाली डाली है अगर आपको बड़ा बनाना है घेर तो आठ जाली दस जाली डालीजिए उसके बाद हम प्लेन बनाएंगे अगर गेर इतना बड़ा नहीं बनाना है तो आप ये छे की जगा 4 जाली बना लिए तो आप अपने काना जी के साइज के हिसाब से आप जाली और बना लिए देगे अब हम क्या करेंगे यहाँ पे सीधा सीधा बनाएंगे जितना हमको लंबा चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे हम जाली बनाते जाएंगे, वो घर जो है वो बढ़ते जाएंगे, इसके लिए अब हम देखे घर नहीं बढ़ाएंगे, सीधा सीधा उल्टा सीधा उल्टा ही बुनेंगे, इस तरह यहां पर आता है, लेकर हम नहीं बढ़ा ऑ्गर आपका जी पर दया है तो आप जाली बीगी साफ जाली बड़ी कर दे성 यह जो आपμεने यह यह गुळी आप दो ङए आप उपल से उपहे डालें वहां बै। उतने ही फंदे आप दूसी साइड से उठाएं तभी हमारी जो कंदे की जो बांग की शेप है वह एक जैसी आएगी दिखिए अभी हम इसको बना के दिखाते हैं यहां तक लास उल्टा इसमें भी हम उल्टा सीधा उल्टा सीधा ही बुनेंगे कि डिए धिक अबढ़ंस हमने यह जाली डालकर उसके ओपर एक दो चार चीज प्राइल हमने यह एखिश मनें को वेश्पी रिक्राइल हमने बनाने के टाइम हमने क्या किया अभी देखिर हमने पहले यह अब एक गर हमने green color का बनाया है यह देखे एक घर हमने green color का बनाया और एक pink pink color का बनाया एक green एक pink color का अब हम क्या करेंगे डबल हो गया है अब हम क्या करेंगे अभी हम ग्रीन के उपर यह लाइट पापर जो है हमारा पिंक जो है हम वो डालेंगे अब हम ग्रीन के उपर पिंक पापर डालेंगे इस तरह अब यह जो हमने अब यह जो हमने अब यह जो हमने अब यह जो हमने पापल लाइट कलर डाला है उसके ऊपर हम ग्रीन डालेंगे अब फिर ग्रीन के ओपर पापल पापल के ओपर ग्रीन इस तरह से हम कि अपने इसकी जो लंबाई है वो पूरी करेंगे अब हम इस पीजिए डालने अब हम उल्टी स्लाई में जो कलर का हमने दाला है पहला आइसी उठा लेंगे उसको ऐसे पकड़ेंगे और दूसरा हम ग्रीन बनाएंगे ग्रीन के ओपर ग्रीन बनाएगे अब हम जो जो कलर का हमने बनाया है उसी कलर का हम एक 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 टांका हम यह बनाते जाएंगे पॉपल के उपर पॉपल और ग्रीन के उपर ग्रीन इस तरह से हमारा डिजाइन आएगा अब नेक्स बैर हमें फिर से ग्रीन के ओपर पर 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 ग्रीन इसी तरह से हम अपना लैंध जो है इसकी वो पूरी करें इस तरह से हमारा जो डिजाइन हो आता जाएगया तो कि दिखिए जर आ ऐले इस इस तरह से हम रहे और बनाना चाहें境 को करना सकते हैं। सीधी डालेंगे तो हमारी जो किनारी है यह जो उल्टी साइड की जैसे दो जो बट्टें बोलो जा दो किनारी का बॉर्डर सा हमारे आ जाएगा देंगे यहां धागा काट देंगे ग्रीन हमारा हो गया है और इसी से भी हम सीधी सीधी डाल के आपको दिखाते हैं देखी फ्रेंड हमने एक दो उल्टी सलाई यह डाली है अब सब इतने ही डालेंगे क्योंकि ज्यादा डालेंगे तो हमारी जो लंबाई है ज्यादा हो जाएगे चलिए भी हम इसको यहां से घटाएंगे हम धीले धीले हाथ से दूझ है एक अगर आप चाहें कि आपको और नम्बा करना है तो आप यह चाहत है हमने दो इसराई डाली है कलर के अब चाहत है श्यादा डाले ईह अड़ करना चाहते है आप दो सलाई डाल के बंद करना चाहते हैं तो आप दो सलाई डाल के भी बंद कर सकते हैं और आपको बड़ा बनाना है तो आप यह जो हमने डिजाइन डाला है यह वारा तो आप इसको भी बड़ा बना सकते हैं दिले दिले हासे इसको बंग करेंगे लास्ट में बना लिया है पूरा यहां से भी हम दागा काटते हैं कर दिलें लिए क्षेख द़िए हमने अब लिया है यहां से हम इसको इस तरह से दोरी बनाएंगे कि हम इसमें भी चेन डालेंगे कि इसमें तो जिंती नहीं है आप अपने हिसाब से उनकी नाप लेजी कितना बड़ा 24 यह हमारे 25 पंदे हमने यहाँ पे डाल लिए काना जी की टोपी जे लिए अब हम इसको कि सीधा सीधा ही कि बुनेंगे कि अब पहले स्राइब हम उल्टी डालेंगे क्योंकि हमने सीधा उल्टा बुना है कि पहले स्राइब हम उल्टी बनाएंगे कि हमको हाथ उसी तरह ना धीला रखना है ना टाइट रखना है पंदे भी आपको बहुत ज्यादा धीले नहीं डालने है कि इस तरह से भी हम सारी सलाई यह उल्टी डालेंगे कि रखना है दो कि आपको बहुत है नहीं सारी से उल्टी बिसना कि दो भी हम सारी है बहुत है बहुत है कि देखें पहले हमने उल्टी डाल दी अब हम दो स्लाई डालेंगे एक सीधी और एक उल्टी देखें पहली स्लाई हम सीधी डालेंगे कि इसी तरह हम हम पुरी सीधी घुल्टी बना के दिखाते हैं दिखें हमने हम यहां पे दो स्लाई उल्टी दो स्लाई सीधी इस तरह हमने चार डाल दी अब इसने दूसा कर जिस तरह हम यहां डिजाइन बनाया है जहें कि यह वाला दिजाइन भी यहां टोपीी में भी भी सेमडेदा बनाएंगे रही है अब उसके लिए फिर से गरीन का लेंगे और यहां पर हम कि कैसे उसमें एक गरीन का और एक वार ग्रीन एक फंदा ग्रीन का और एक फंदा हम पिंक का इसी तरह हम यह सिलाई भी पूरी उसी तरह बूल लेंगे अब यह हम डबल ले लिए हैं लेकिन बूलने के टाइम यह हम एक ही बनाएंगे कि यह इसलिए होता है कि यह दंगा बाहर ने निखले अर्फाधि जो सिला इया ओडाएंगे ऊपने XL पंदा हम सीद्या करें साज़ण का और एक फंदा हम यूपी का बनाएंगे लो जो भी बनाएंगे इसी तरह हम अपने शिलाएं पर हम बनाएंगे उल्टी में हम गरीन के दीखाते हैं दिखिए हमने इसी तरह हम इसको तीन बार बनाएंगे भी, अवहिए दो सलाई जालेंगे फिर फिर से गरीन के वपर पपल पॉपल के वपकल के वपर कि अभी हमने अपना कॉंप्लीट कर लिया है अब हम गरीन धागे को कुछ करेंगे वाइट से ही हम परपल से ही हम अपना नेक्स बनाएंगे इसमें भी हम देखिए कि इस तरह हम दो से लाई इसकी एक सीधी एक उल्टी बनाएंगी दिखाते हैं बनाती लास तरह हमने एक स्लाइट से अब हम इस साइड को इस सीधी सिलाई ही डालेंगे यहां हमको सीधी सिलाई ही डालनी है यहां से पहला वैसी उतार लेते हैं उसके बाद हमको पूरी सिलाई हम सीधी डालनी है इस तरह हमारी यह टोपी है वह कंप्लीट हो जाएगी कि यह लास्ट वाला फंदर हम उल्टा ही बूंगे यह दिखिए हमारी जो टोपी है वह कंप्लीट हो गई है अब यहां से पंदे बंद करतेंगे सारे पंदे हम यहां से घटा देंगे पहला फंदा हम ऐसे उतारेंगे आप आप यहां से थोड़ा सा टाइट हाथ से इसको बंद करेंगे अब करेंगे लुझे में ऑनका है अब यहां से बंद करेंगे बंद करेंगे इस अब बंद करेंगे झाल झाल इस तरह हम ने सारे फंदे घटा दिये हैं इस तरह हमारी टोपी कम्प्लीट हो गई है अभी हम इसको सिलाइ करें यहां से भी हम इसका धागा काट देंगी यहां से निकाल के रखके हम धागा काट करेंगे अब हम इसको टोपी को सिलाइ करेंगे पहले हम यहां पर दागा लिया है इसको भी हम यहां पर गांट लगा लेंगे कि डबल गांट लगाएंगे तांकी और इसको इस तरह से हम कच्छा कर लेंगे यहां से हम ऐसे छोटे-छोटे टांके लेके इसको कच्छा कर लेंगे कर लेके इस तरह से हम कर लिए अब हम इसको कर लिए अब हम इसको कर लिए इसको ऐसे इस तरह खींच लेंगे इस तरह हम इसको खींच लेंगे और यहां पर इसको उल्टा करेंगे और इसको यहां पर टाइट खींच के इसको यहां हम तंका लगा देंगे जितना हो जें उतना आप टाइट खींच लिए यहां से भी हम यह वाला हिस्सा भी और यह दूनों लेकि जो हमारे पास खुला है थोड़ा सा उसको इस तरह से अभी हम सिल देंगे इसको अच्छे से हम अंद्र से पै कर लेंगे जो हमारे पास धागा है यहां दूसरा उसको यह साथ हम इसकी गांट लगा देंगे इसको हम अभी क्रोशे से सारा धागा जो है चाहे आप सुई में धागा डाल के कर लिजे चाहे आप क्रोशे से सारे जो धागे हैं हम अंदर की तरफ कर देंगे कर देंगे इसी तरह में साइट का भी धागा खेंच लेंगे अगर यहां कैंची से इसको कार देंगे आप चाहें तो सुई धागा से सुई में डाल के भी आप कर सकते हैं इस तरह से हमारी तोपी हो गई अभी हम यहां से भी सिलेंगे पूरी कितनी सुन्दर सी तेहार हो गई है और एक दम ड्रेस के साथ की बनाई है तो इसलिए मैचिंग भी हो गई है अब हम क्या करेंगे इसको नीचे से ग्रीन से थोड़ा साइस को करेंगे ताकि और ज्यादा हमारी अच्छी लगी यहां से यह रिखी हमने चेन बनाई एक और दो इसी तरह करके हम एक एक चेन बनाएंगे एक छोड़के उसमें डालेंगे एक चेन बनाएंगे और एक एक जो हमारा अगला चेन है उसमें हम डालते जाएंगे एक चेन और इस तरह से अब हम इस तरह से हम टोपी के नीचे भी किनारी बनाएंगे और यहां ड्रेस के नीचे भी बनाएंगे चली कंप्लीट करके दिखाते हैं